दोस्तों, सबसे पहले आप मोबाइल की स्क्रीन पर देख लो, हमें यहाँ पर दो हज़ार रुपये, तीन हज़ार रुपये और चार हज़ार रुपये के तीन अलग अलग loan मिल रहे हैं। यहाँ पर हम अपनी इच्छा के अनुसार हमें दो हज़ार रुपये की ज़रूरत है, दो हज़ार रुपये ले सकते हैं, तीन हज़ार की ज़रूरत है, तीन हज़ार ले सकते हैं, चार हज़ार रुपये की ज़रूरत है, चार हज़ार रुपये ले सकते हैं। और इसके बाद अगर हमने एक बार ये loan ले लिया और loan की रिपेमेंट कर दी तो उसके बाद हमारी जो क्रेडिट लिमिट है उसको बढ़ा दिया जाएगा। पर आपकी जानकारी के लिए बता दूं दोस्तों, अगर आपके पास भी स्मार्ट कॉइन मोबाइल ऐप है और आप बार बार वहां पर loan के लिए अप्लाई कर रहे हैं और loan आपको नहीं मिल रहा है, आपके लिए कोई भी बेस्ट ऑफर निकल कर नहीं आ रहा है, तो ऐसी कंडीशन में आज हम loan अप्लाई करेंगे मोबाइल ब्राउजर के माध्यम से। यानी कि दोस्तों, अगर आप डायरेक्ट स्मार्ट कॉइन पर जाकर loan अप्लाई करेंगे तो आपको loan नहीं मिलेगा, और अगर आप जो तरीका मैं आपको बताऊंगा उस तरीके से loan के लिए अप्लाई करेंगे तो आपको यहाँ पर loan मिल जाएगा। और उसके बाद आप जो है स्मार्ट कॉइन की मोबाइल ऐप पर जाकर भी loan के लिए अप्लाई करेंगे तो वहाँ पर भी आपका जो ऑफर है वो खुल जाएगा। तो जो आपका ऑफर बंद है, आपको ऑफर नहीं मिल रहा है दोस्तों, वो ऑफर आपको कैसे मिलेगा वो यहाँ पर हम देखने वाले हैं। अगर आप स्मार्ट कॉइन ऐप पर जाते हैं तो आपको पता है, वहाँ पर आपको बताया जाता है कि यहाँ पर आप पाँच हज़ार से लेकर पाँच लाख रुपए तक का loan ले सकते हैं, पर कभी भी आपको ऑफर नहीं मिलता है। तो दोस्तों, ऑफर कैसे मिलेगा? यहाँ पर हमें ऑफर मिलेगा google pay की मदद से। तो google pay से हम स्मार्ट कॉइन ऐप से loan अप्लाई करने वाले हैं, कंप्लीट तरीका बताने वाला हूं और ये वीडियो आपके लिए बड़ी शानदार होने वाली है। यहाँ पर जो आपको ब्याज पड़ेगा वो ढाई परसेंट से भी कम पड़ेगा और बड़ा ही शानदार यहाँ पर रहने वाला है। तो मैं आपको यही कहना चाहूँगा, अगर आपने बार बार बहुत सारी loan app पर जाकर ट्राई कर रहे हो, loan का ऑफर नहीं मिल रहा है, तो आज आप इस वीडियो को पूरा देख लो और जो तरीका मैं आपको बताऊंगा उस तरीके से अगर आप loan के लिए अप्लाई करेंगे तो एक सौ एक परसेंट दोस्तों आपको जो है यहाँ पर loan अप्रूव होगा, जैसा कि मुझे हुआ है। क्योंकि मेरे को भी आज से पहले स्मार्ट कॉइन की तरफ से कोई भी loan का ऑफर नहीं मिला था। बार बार दोस्तों मैंने जो है प्रयास किया, उसके बाद भी loan का ऑफर नहीं मिला, पर जैसे ही मैंने google pay के माध्यम से loan के लिए अप्लाई किया दोस्तों, Instant Loan मेरे को मिल गया। दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे google pay ऐप मेरे पास है, तो यहाँ पर मैं इस पर क्लिक करूंगा। क्लिक करने के बाद यहाँ हमारे सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आता है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा बिजनेस, और बिजनेस के सामने देखने को मिलेगा एक्सप्लोर, उस पर आपको क्लिक करना है और स्मार्ट कॉइन ऐप को जो है दोस्तों आप जो है स्मार्ट कॉइन ऐप पर आपको क्लिक करना है। मेरी कंडीशन में स्मार्ट कॉइन मेरे को बाहर ही देखने को मिलेगा, मैं इस पर क्लिक करूंगा और जैसे ही मैं क्लिक करूंगा दोस्तों हमारे सामने जो है स्मार्ट कॉइन ऐप जो है वो ओपन हो जाता है। पर यहाँ पर अंतर क्या है, पर यहाँ पर क्या है दोस्तों, इस, इस loan को हम जो अप्लाई कर रहे हैं वो google pay के माध्यम से कर रहे हैं, इसलिए यहाँ पर हमें जो मैक्सिमम लिमिट बताई गई है वो एक लाख रुपए बताई गई है, पर एक सौ एक परसेंट यहाँ पर आपको अप्रूवल मिलेगा। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा दोस्तों कि यहाँ पर आपको कंप्लीट डिजिटल प्रोसेस के माध्यम से loan मिलेगा, इंस्टेंट रिपीट loan है। अगर आप बार बार loan के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा। पैन इंडिया है और यहाँ पर आप देखेंगे बताया गया है कि दो हज़ार से ज़्यादा loan जो है वो यहाँ से डिसबर्जल हो चुके हैं। अप्लाई नाउ पर क्लिक करेंगे जैसे ही आप अप्लाई नाउ पर क्लिक करते हैं, सबसे पहले जो है आपके सामने ये वाला इंटरफेस आता है। अब यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा प्रोफाइल डिटेल। यहाँ पर आपको अपना नाम बताना है, अपना ईमेल एड्रेस बताना है, अपना फ़ोन नंबर यहाँ पर डालेंगे। यहाँ पर आपको दो बॉक्स देखने को मिलेंगे, name is per is Aadhaar card, आपका जो नाम है वो आधार कार्ड के हिसाब से होना चाहिए। I agree to smart coin वाले ऑप्शन पर क्लिक करके आप सबमिट पर क्लिक करेंगे। जैसे आप सबमिट पर क्लिक करते हैं, आपके सामने दोस्तों कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आता है। अब यहाँ पर बताया गया है कि भाई लेट्स गेट स्टार्टेड, और यहाँ पर आपको बताया गया है कि कुछ एडिशनल डिटेल आपको देनी है, जैसे कि आपको अपना डेट ऑफ बर्थ बताना है, आप अपना जेंडर बताएंगे, मेल है या फीमेल है, आप अपना पिन बताएंगे जहां पर आप फिलहाल रह रहे हैं, पिन एड्रेस बताएंगे, टाइप ऑफ रेजिडेंस क्या है, आपका अपना घर है या किराए का घर है, वो यहाँ पर आप सिलेक्ट करके कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। अब उसके बाद हमारे सामने यहाँ पर कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आता है। यहाँ पर योर वर्क प्रोफाइल, हम क्या काम करते हैं उससे संबंधित हमसे कुछ प्रश्न पूछे जाते हैं, जैसे क्या एम्प्लॉय एम्प्लॉयमेंट टाइप है, इस पर आप क्लिक करेंगे। जैसे आप क्लिक करेंगे दोस्तों तो आपके सामने यहाँ पर चार ऑप्शन आते हैं, salaried, self employ, student and other. तो मैं आपको बता दूं यहाँ पर स्टूडेंट और अदर को loan नहीं मिलता है। आप सैलरीड या सेल्फ एम्प्लॉय हैं तो यहाँ पर आप loan ले सकते हैं। मेरे कंडीशन में मैं सेल्फ एम्प्लॉय सेलेक्ट करूँगा और सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों दूसरा ऑप्शन देखने को मिलता है एम्प्लॉयमेंट डिटेल, इस पर मैं क्लिक करूँगा और जैसे ही क्लिक करता हूँ यहाँ पर मेरे सामने फिर से तीन ऑप्शन आ गए, I own shop, store, showroom. मैं मतलब मैं कोई दुकान चलाता हूँ, स्टोर चलाता हूँ या शोरूम चलाता हूँ। सेकंड पे है कि मेरी कोई कंपनी है, फैक्ट्री है या कोई अदर बिजनेस है, या मैं एक सेल्फ एम्प्लॉय हूँ। तो जो भी आप इस कंट्री कैटेगरी में आते हैं उस पर आप सिलेक्ट करके आगे बढ़ जाएंगे। उसके बाद आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा बिजनेस नेम, आप का जो बिजनेस है वो किस नाम से है, कुछ भी डाल सकते हैं, ऐसा जरूरी नहीं है कि यहाँ पर सर्टिफाइड हो रहा है, आप अपना नाम भी डाल सकते हैं। यहाँ पर दूसरा ऑप्शन देखने को मिलेगा is your business located in your home, जो आपका बिजनेस है वो आपके घर के आसपास है तो यस करेंगे, वरना नो पर क्लिक करेंगे। नीचे आपको देखने को मिलेगा पैन नंबर, यहाँ पर आप अपना पैन नंबर डालेंगे। उसके बाद देखने को मिलेगा मंथली इनकम, आप महीने में पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार, पच्चीस हज़ार कितने पैसे कमा लेते हैं उस पर दोस्तों आप जो है सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद आप जो है यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप कंटिन्यू पर क्लिक करते हैं आपके सामने ये वाला पेज ओपन होता है। अब यहाँ पर आपको बताया गया है कि भाई यहाँ पर आपको अपनी जो इनकम है उसको वेरीफाई कराना पड़ेगा। तो please select your primary account, मतलब आप अपना वो बैंक अकाउंट यहाँ पर दें जिसमें आप जो है लेन देन करते हैं। तो यहाँ पर आप जो है अपना बैंक सेलेक्ट कर लेंगे। मैंने यहाँ पर यूनियन बैंक ऑफ इंडिया अपना सेलेक्ट कर लिया। नीचे आपको देखने को मिलेगा सिलेक्ट इनकम वेरिफिकेशन मेथड है। यहाँ पर है कि ऑटोमेटिक एक मिनट से लेकर दो मिनट के अंदर आपकी जो भी ठीक है स्टेटमेंट है ऑटोमेटिक यहाँ पर ले लिया जाता है। आरबीआई द्वारा अप्रूव्ड एनबीएफसी है, हंड्रेड परसेंट डिजिटल है। प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। जैसे मैं क्लिक करूंगा यहाँ पर मेरे से पूछा जा रहा है कि आपके बैंक में जो भी मोबाइल नंबर है, जो आपने यहाँ पर बैंक अकाउंट नंबर दिया है उसके साथ जो भी आपका मोबाइल नंबर अटैच है, जुड़ा हुआ है, वो यहाँ पर नंबर डालना है एंड सबमिट पर क्लिक करेंगे। उसके बाद हमारे मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आता है, ओटीपी को यहाँ पर डालकर वेरीफाई पर क्लिक करेंगे।
जैसे ही हम वेरीफाई पर क्लिक करते हैं तो हमारे सामने हमारा जो बैंक है वो देखने को मिल जाता है कि हमारा जो बैंक है वो अब लिंक हो चुका है। प्रोसीड पर क्लिक करेंगे और जैसे ही आप प्रोसीड पर क्लिक करते हैं आपके सामने यहाँ पर दो ऑप्शन आते हैं कि भाई सेविंग अकाउंट या करंट अकाउंट। तो इसमें से जो भी आपका अकाउंट है उसको आप सिलेक्ट करेंगे और बाकी को अनटिक कर देंगे। तो मेरी कंडीशन मेरा सेविंग अकाउंट है और करंट अकाउंट से मैं अनटिक करके अप्रूव पर क्लिक करूँगा। और जैसे ही मैं अप्रूव पर क्लिक करता हूँ दोस्तों, यहाँ पर आप देखेंगे कंसेंट अप्रूव्ड है। पाँच सेकंड के अंदर हमारी जो एप्लीकेशन है वो अप्रूव्ड हो जाती है और यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा दोस्तों कि अभी जो है हमारी जो बैंक स्टेटमेंट है उसको ऑटोमेटिक फैच किया जा रहा है, एनालाइज हो रही है हमारी प्रोफाइल और loan का जो भी ऑफर होगा वो हमें यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पर हमें वेट लिस्ट देखने को मिलेगी। अब यहाँ पर हमारे सामने जो है आ चुका है ऑफर ऑर्डर डिटेल, इस पर आप क्लिक करेंगे और जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं आपके सामने फिर से स्मार्ट कॉइन का नेक्स्ट पेज आ जाता है, congratulation we have unlock loan for you. तो दोस्तों अभी तक आप स्मार्ट कॉइन पर जाकर जब loan के लिए अप्लाई कर रहे थे वहां पर जो आपका ऑफर था दोस्तों वो आपको निकल कर नहीं आ रहा था। तो ऐसी कंडीशन में आप जैसे आपने यहाँ पर अप्लाई किया सारे काम ऑटोमेटिक हो गए, आपकी बैंक स्टेटमेंट ऑटोमेटिक फेच हो गई, सब कुछ ऑटोमेटिक फेच होने के बाद अब जो है आप स्मार्ट कॉइन ऐप पर जाकर भी loan के लिए अप्लाई करेंगे तो वहां पर भी जो आपका loan का ऑफर होगा वो भी अनलॉक हो जाएगा। पर वहां पर अभी नहीं जाना है, पहले यहां पर कंप्लीट देख लें और loan को कैसे जो है अप्लाई करते हैं वो सबसे पहले आपको यहीं पर करना है। जब यहाँ पर अप्लाई हो जाएगा, यहाँ से loan मिल जाएगा तो उसके बाद आपको स्मार्ट कॉइन से भी loan मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आप अप्लाई पर क्लिक करेंगे और जैसे ही आप अप्लाई पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आता है कि यहाँ पर हमें दो हज़ार से लेकर तीन हज़ार, चार हज़ार रुपये तक का loan का ऑफर मिल रहा है। यहाँ पर अभी आप देख सकते हैं दोस्तों जिस ऐप की हम बात कर रहे हैं यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा एक तो नीचे हमें दो हज़ार रुपये का ऑफर मिला है जो कि यहाँ पर बताया गया है कि हम दो हज़ार रुपये दो महीने तक के लिए ले सकते हैं, जिसका ब्याज रहेगा 2.5 परसेंट। ऐसे ही इसके ऊपर देखने को मिलेगा कि अगर हमें तीन हज़ार रुपये का loan चाहिए इसका ब्याज भी जो है 2.5 परसेंट रहेगा। यहाँ पर हम इसको जो है अप्लाई कर सकते हैं। ऊपर आपको एक और देखने को मिलेगा कि you have unlocked a loan, ठीक है, यहाँ पर चार हज़ार रुपये की लिमिट है अप टू दो महीने तक के लिए। यहाँ पर हम इसे अप्लाई करके जो है इसको अनलॉक कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमें तीन loan मिल रहे हैं। अब देखो मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ कि यहाँ पर अगर हम दो हज़ार रुपये का loan लेंगे तब भी सेम प्रोसेस है, तीन हज़ार का loan लेंगे तब भी सेम प्रोसेस है, और चार हज़ार के loan के लिए अप्लाई करते हैं तब भी सेम प्रोसेस होने वाला है। तो यहाँ पर जो हमें सबसे छोटा loan है मैं आपको दिखाने वाला हूँ, तो यहाँ पर हम अप्लाई करके इस loan को देखने वाले हैं। और मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, जब आप इस ऐप पर आकर ट्राई करेंगे तो ज़रूरी नहीं है कि आपको भी दो हज़ार, तीन हज़ार, चार हज़ार रुपये की लिमिट मिले। तो यहाँ पर आपको ज़्यादा लिमिट भी मिल सकती है, वो तो हर एक व्यक्ति का अपना एलिजिबिलिटी एंड क्राइटेरिया होता है, वो डिपेंड करेगा जब आप loan के लिए अप्लाई करेंगे। चलिए सबसे नीचे जो आपको देखने को मिल रहा है दो हज़ार रुपये, मैं इस पर अप्लाई करता हूँ। अप्लाई पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे हमारे सामने पूरी डिटेल आ चुकी है। डिटेल क्या है कि भाई अप्लाई loan दो हज़ार रुपये का loan मिल रहा है, प्रोसेसिंग फीस जो है वो दो सौ चालीस रुपये है और जीएसटी है जो है वो अट्ठारह परसेंट लग रहा है, यानी कि दो सौ चालीस पर तैंतालीस रुपये का जीएसटी हो गया। टोटल मिलाकर अगर हम दो हज़ार रुपये का loan लेंगे तो हमारे जो बैंक में जाएगा वो सत्रह सौ सत्तर सत्रह रुपये जाएगा और आपको देखने को मिलेगा इंटरेस्ट रहेगा two point four nine percent per month. यहाँ पर आप देखेंगे छिहत्तर रुपये का ब्याज है ईएमआई हमारी पड़ेगी एक हज़ार अड़तीस रुपये की और हमें जो टोटल पे करना है वो दो हज़ार छिहत्तर रुपये करना है। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो, अब यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, सब कुछ देख लिया आपने। नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर है सिलेक्ट loan पर्पस, आप किस पर्पस के लिए इस loan को लेना चाहते हैं, बिल का पेमेंट करना है, एजुकेशन की फीस है, house rent, EMI payment, loan repayment, credit card का बिल। तो यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। तो इसमें से आप किसी को भी दोस्तों सिलेक्ट करके loan के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप जो है ये पैसे जो ले रहे हैं वो किस लिए ले रहे हैं, ठीक है। तो चलें यहाँ पर दोस्तों मैं जो हूँ, यहाँ पर सेलेक्ट करूँगा बिल पेमेंट। उसके बाद यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा दोस्तों अप्लाई, मैं अप्लाई पर क्लिक करूंगा और जैसे ही मैं अप्लाई पर क्लिक करता हूं दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे हमारे सामने जो है यहाँ पर बताया गया है कि loan की जो अमाउंट है दो हज़ार रुपये है और आज 22 अप्रैल 2024 है दोस्तों। यहाँ पर आप देख सकते हो डेट देखने को मिल जाएगी, उसके नीचे पूरी डिटेल आपके सामने आ गई। यहाँ पर है कंप्लीट loan एप्लीकेशन, इस पर मैं क्लिक करूंगा और जैसे ही मैं क्लिक करूंगा दोस्तों यहाँ पर हमारे सामने डिटेल आ गई। बैंक अकाउंट की डिटेल है, बैंक का अकाउंट नंबर है, यहाँ पर री एंटर बैंक अकाउंट नंबर है और आईएफएससी कोड है। यानी कि अब हमें यहाँ पर अपने बैंक अकाउंट का नंबर डालना है जिस बैंक अकाउंट में हम ये पैसा मंगाना चाहते हैं। तो सबसे पहले मैं बैंक का अकाउंट नंबर यहाँ पर टाइप करूंगा दोस्तों। उसके बाद आप देखेंगे हमारे सामने यहाँ पर बैंक अकाउंट की डिटेल आ चुकी है। सबसे पहले बैंक अकाउंट नंबर में आप बैंक अकाउंट नंबर डालेंगे, उसके बाद री एंटर बैंक अकाउंट नंबर डालेंगे, नीचे अपना आईएफएससी कोड डालेंगे। जैसे आप आईएफएससी कोड डालेंगे आपकी जो ब्रांच होगी उसका पूरा एड्रेस आपको देखने को मिल जाएगा और यहाँ पर आप उस बैंक को ऐड करें जिसमें आप ये पैसा मंगाना चाहते हैं। उसके बाद आप सबमिट पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आप देखेंगे दोस्तों हमारे सामने जो है यहाँ पर कंप्लीट केवाईसी करने का ऑप्शन देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी एक सेल्फी, यहाँ पर हमें एक सेल्फी अपलोड करनी है। यहाँ पर आप जो है कोई भी फोटो भी अपलोड कर सकते हैं या फोटो पर क्लिक करके आप अपनी एक सेल्फी लेंगे इस तरीके से। यहाँ पर सेल्फी आ चुकी है, ओके पर क्लिक करूंगा। उसके बाद यहाँ पर साइज बताया है, अपलोड पर क्लिक करूंगा। उसके बाद आप देखेंगे दोस्तों हमारी सेल्फी यहाँ पर आ चुकी है, नेक्स्ट पर क्लिक करूंगा। उसके बाद आप देखेंगे checking your eligibility to fast track your KYC. अब जो है हमारी जो एलिजिबिलिटी है वो चेक की जाएगी। अभी यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों एक रुपए की जो ट्रांजैक्शन है वो हमारे बैंक अकाउंट में हो चुकी है। जो हमें हमने अभी अपना बैंक अकाउंट ऐड करा है उसमें एक रुपया जो है वो इस ऐप की तरफ से भेजा गया है ताकि हमारे बैंक अकाउंट को वेरीफाई किया जा सके कि हमारा जो बैंक अकाउंट है वो एक्टिव है या एक्टिव नहीं है। उसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे taking too much time, this is taking longer than expect, would you like to upload manually. तो यहाँ पर अपलोड मैनुअली पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा केवाईसी। अब हमें ई केवाईसी करनी है, स्टार्ट ई केवाईसी पर क्लिक here, तो यहाँ पर हम क्लिक करेंगे। अब दोस्तों उसके बाद हमारे सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आता है और यहाँ पर हमें बताया गया है कि हमें यहाँ पर ई केवाईसी करनी है और यहाँ पर आपको आधार कार्ड का नंबर देखने को मिलेगा। तो सिंपल नीचे आना है और आपका जो भी आधार कार्ड का नंबर है वो आधार कार्ड का नंबर आप यहाँ पर टाइप करेंगे। यहाँ पर आपको नीचे ऑप्शन देखने को मिलेगा प्लीज क्लिक, तो यहाँ पर आपको टिक लगाना है। उसके बाद दोस्तों नीचे आप देखेंगे जनरेट ओटीपी पर क्लिक करेंगे। आपके आधार कार्ड से रजिस्टर्ड जो भी मोबाइल नंबर होगा उस पर एक ओटीपी आएगा, ओटीपी को यहाँ पर डालना है और उसके बाद सबमिट पर क्लिक करेंगे।
यहाँ पर आप देखेंगे आपको देखने को मिलेगा your transaction has been proceed successfully. यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा click here to direct your loan browser. तो यहाँ पर हम क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों आपके सामने यहाँ पर प्रोसेसिंग होनी स्टार्ट हो जाती है और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा please wait you are being redirect from protein to smart coin. तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट करना है। उसके बाद आप देखेंगे हमारे सामने कुछ इस प्रकार इंटरफेस आता है। यहाँ पर है कंप्लीट एप्लीकेशन, इस पर मैं क्लिक करूंगा और जैसे ही क्लिक करूंगा दोस्तों यहाँ पर हमसे कुछ और पर्सनल डिटेल्स मांगी जाती है। जैसे कि यहाँ पर, जैसे कि आप यहाँ पर देखेंगे please enter your personal detail. तो यहाँ पर मेरे को फादर नेम बताना है, मदर नेम बताना है, उसके बाद मेरी शादी हुई है या नहीं हुई है वो यहाँ पर सिलेक्ट करूँगा। तो मैं यहाँ पर फादर का नाम डालकर, मदर का नाम डालकर और कंटिन्यू पर क्लिक करूँगा। उसके बाद दोस्तों आप देखेंगे हमारे सामने कुछ इस प्रकार इंटरफेस आता है। यहाँ पर है योर वर्क पैलेस, जहाँ पर आप काम करते हैं, योर डेजिग्नेशन, आप किस पोस्ट पर हैं, मतलब आप क्या काम करते हैं, वर्क एड्रेस, कहाँ पर आप काम करते हैं उसका एड्रेस बताना है, पिन कोड बताना है। यहाँ पर क्लिक करके कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आप देखेंगे दोस्तों यहाँ पर है कि loan की अमाउंट 2000 है, अप्लाई 22 अप्रैल 2024 है। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी please wait while we proceed your application. तो हमारी जो एप्लीकेशन है वो फिलहाल प्रोसेसिंग में पहुँच चुकी है और अभी यहाँ पर थोड़ा सा आपको वेट करना है। दोस्तों उसके बाद आप देखेंगे कुछ ही समय के बाद हमारे बैंक अकाउंट में पैसा ट्रांसफ़र कर दिया गया है और यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों एक हज़ार सात सौ सत्रह रुपये दो हज़ार रुपये में से हमारे बैंक अकाउंट में क्रेडिट कर दिए गए हैं। अब दोस्तों ये loan कितना महंगा पड़ा तो मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, हमने यहाँ पर दो हज़ार रुपये का loan लिया था और यहाँ पर जो हमारी इंस्टॉलमेंट पड़ेंगी दोस्तों वो दो पड़ेंगी, ई एम आई एक हज़ार अड़तीस, एक हज़ार अड़तीस, टोटल मिलाकर दोस्तों ये होता है दो हज़ार छिहत्तर। अगर आप दो हज़ार छिहत्तर में से एक हज़ार सात सौ सत्रह रुपये कम करेंगे तो टोटल मिलाकर तीन सौ उनसठ रुपये ही आपको एक्स्ट्रा पड़ा। यानी कि दो हज़ार रुपये का loan अगर आप लेते हैं पूरे दो महीने के लिए तीन सौ उनसठ रुपये आपको यहाँ पर एक्स्ट्रा पड़ रहा है टोटल खर्चा निकालकर। यहाँ पर दोस्तों आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, यहाँ पर आप देखेंगे थ्री डॉट, इस पर क्लिक करके आप रिफ्रेश पर क्लिक करेंगे और जैसे ही आप रिफ्रेश पर क्लिक करते हैं दोस्तों यहाँ पर जो है आपकी पूरी डिटेल देखने को मिल जाएगी। अब देखो यहाँ पर अभी भी दोस्तों प्रोसेसिंग दिखा रहा है, जबकि जो हमारा loan है दोस्तों वो अप्रूव हो चुका है। उसके बाद दोस्तों मैं इसको बैक करूंगा और बैक करने के बाद यहाँ पर मेरे सामने है दोस्तों google pay, इस पर मैं क्लिक करूंगा, यहाँ पर मैं इसको अनलॉक करूंगा और अनलॉक करने के बाद दोस्तों नीचे आऊंगा और यहाँ पर स्मार्ट कॉइन नाम का ये ऑप्शन देखने को मिलेगा और यहाँ पर आप देखेंगे loan फॉर दो हज़ार रुपये फॉर टू मंथ के लिए, व्यू पर क्लिक करूंगा और क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर मैं देखूंगा तो मेरी जो loan की प्रोसेस है वो अभी भी यहाँ पर देखने को मिल रही है, जबकि दो हज़ार रुपये मेरे बैंक अकाउंट में क्रेडिट हो चुके हैं। तो ये प्रोसेस कुछ समय के बाद दोस्तों जो है प्रोसेस हट जाता है और यहाँ पर loan जो है वो आपका एक्टिवेट दिखा दिया जाता है। तो पैसे हमारे बैंक अकाउंट में आ चुके हैं, कंप्लीट तरीका मैंने आपको बताया है। तो इस तरीके से दोस्तों आप जो है google pay पर जाकर इंस्टेंटली loan के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आशा करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो वीडियो को लाइक करें एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।